अब खबरें विस्तार से। किसी को यकीन नहीं हो रहा कि ईरान के इशारे पर हिजबुल्लाह इतनी बड़ी जंग की तैयारी कर रहा है। हिजबुल्लाह का ऐसा वीडियो सामने आया है जिसने Israel के होश उड़ा दिए हैं। हिजबुल्लाह की मिसाइल सुरंग हमास की सुरंगों से चार गुना बड़ी और गहरी है, जिसकी वजह से इजरायली सेना उन्हें तबाह नहीं कर पा रही है। खबर यह है कि ईरान के सुप्रीम लीडर खामनेई ने हिजबुल्लाह को इशारा कर दिया है कि जमीन के नीचे से Israel पर हमले शुरू कर दो। इस आदेश के बाद से हिजबुल्लाह लगातार डेढ़ घंटे कर उत्तरी Israel पर हमले करता रहा।
खामनेई का आदेश, हिजबुल्लाह ने खोली मिसाइल सुरंग। अब युद्ध के मैदान में Israel और कितने दिन टिक पाएगा, यह सवाल इसलिए खड़ा हो गया है क्योंकि अब हमास अपनी आखिरी जंग भी सुरंग से लड़ रहा है। हिजबुल्लाह ने गाजा युद्ध के दस महीने बाद पहली बार अपनी मिसाइल सुरंग Israel के खिलाफ खोल दी है और ईरान ने तो सुरंगों वाले बंकर से हजारों मिसाइलें और रॉकेट Israel पर एक साथ दागने के लिए तैयार कर दिए हैं। पिछले एक हफ्ते में अचानक Israel बैकफुट पर नजर आने लगा है। पीएम नेतन्याहू और रक्षा मंत्री यो गैलेंट के बीच जंग की रणनीति को लेकर तीखी बहस हो चुकी है। यह सारा जंगी माहौल साबित करता है कि Israel धीरे धीरे जंग के दलदल में धंसता जा रहा है। चाहे गाजा युद्ध हो, चाहे हिजबुल्लाह से युद्ध हो या फिर ईरान से Israel की जंग हो, अभी तक Israel हमास, हिजबुल्लाह और ईरान पर भारी पड़ता नजर आ रहा था। लेकिन पिछले सात से दस दिन से देखा जा रहा है कि हिजबुल्लाह और हमास की तरफ से Israel पर बेहद सटीक और घातक हमले किए गए हैं। हैरानी की बात तो यह है कि इस बार इजरायली कमांडर्स भी यह मानने को मजबूर हुए हैं कि हमास और हिजबुल्लाह मिसाइलों और रॉकेट से हमले कर रहे हैं। इन खौफनाक हमलों के पीछे का एक ऐसा सच सामने आया है जिसने Israel की वॉर टीम के होश फाख्ता कर दिए हैं।
पहली बार हिजबुल्लाह ने दिखाई मिसाइल सुरंग। जरा हिजबुल्लाह के इस वीडियो को देखिए, जहां एक विशाल सुरंग में हिजबुल्लाह के खतरनाक लड़ाके घातक हथियारों से लैस दिखाई दे रहे हैं। वीडियो में हिजबुल्लाह के लड़ाके सुपर सोल्जर्स की तरह नजर आ रहे हैं। हिजबुल्लाह के सुरंगों की खास बात यह है कि ये लगभग दो मंजिल ऊंची हैं। सुरंग में घातक मिसाइलें, रॉकेट भरे पड़े हैं। बड़े बड़े ट्रकों पर सैकड़ों मिसाइलें लदी हुई हैं। चौंकाने वाले हिजबुल्लाह के वीडियो में नई इमाद चार सुरंग दिखाई गई हैं। अभी तक दुनिया हमास की सुरंगों के बारे में ही जानती थी, लेकिन पहली बार हिजबुल्लाह ने घातक हथियारों से लैस सुरंग दिखाकर Israel और उनके सहयोगियों के होश उड़ा दिए हैं। दावा किया जा रहा है कि ईरान के सुप्रीम लीडर खामनेई के कहने पर ही हिजबुल्लाह ने इजरायली सेना पर हमले तेज कर दिए हैं। हिजबुल्लाह चीफ हसन नसरल्लाह और सुप्रीम लीडर खामनेई के कहने पर हिजबुल्लाह ने पहली बार सुरंग मिसाइलें Israel पर हमला करने के लिए खोल दी हैं।
الأساسي بعد ما طلعناه، القوات الأساسية بعد ما استخدمناها. لمعلوماتكم نحن بعدنا حجز قوات مش عاملين، نحن الشباب يشتغلوا بالجبهة خدمة إجازة، يعني بيروح بيخدم وقته، بيرجع على بيته، بيطلع بديله بيخدم وقته، بيرجع على بيته، وهكذا. ومع ذلك عاملين الإنجازات المعمولة بالشمال اللي سألوا الإسرائيليين عنها.
जमीन के नीचे से हमला, जमीन के ऊपर Israel तबाह। तीस जुलाई को हिजबुल्लाह के नंबर दो टॉप कमांडर फुआद शुक्र को Israel ने बेरूत में जबरदस्त हवाई हमले में मार डाला। इकतीस जुलाई को हमास चीफ हानिया को ईरान की राजधानी तेहरान में इजरायली एजेंटों ने धमाका करके मार दिया। इन दो हत्याओं के लगभग बीस दिन के अंदर ईरान और हिजबुल्लाह ने Israel का सर्वनाश करने के लिए ऐसी रणनीति बनाई है कि Israel के टॉप कमांडर भी चकरा गए हैं। ईरान के सुप्रीम लीडर खामनेई और हिजबुल्लाह चीफ हसन नसरल्लाह Israel को उसी के अंदाज में मनोवैज्ञानिक युद्ध में फंसा रहे हैं। जरा देखिए हिजबुल्लाह किस तरह से हमले Israel पर लगातार आठ दिन से कर रहा है। जरा इस एनिमेशन को देखिए। हिजबुल्लाह इस वक्त उत्तरी Israel पर जबरदस्त हमले कर रहा है। पहाड़ी इलाकों में मौजूद इजरायली सेना के कमांड सेंटर और सैन्य ठिकानों पर हिजबुल्लाह ने कत्यूशा और बुरखान मिसाइलों से हमले शुरू किए हैं। खुद इजरायली सेना ने माना है कि हिजबुल्लाह सीरियल मिसाइल अटैक करने में जुटा है। दावा किया गया है कि हिजबुल्लाह ने उत्तरी Israel में सैन्य ठिकानों पर लगातार नब्बे मिनट तक मिसाइलें और रॉकेट से हमले किए हैं, जिसकी वजह से इजरायली सेना को भारी नुकसान पहुंचाने का दावा किया गया है। दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि हिजबुल्लाह ऐसे रैपिड मिसाइल अटैक से Israel की एयर डिफेंस को डिकोड करने में जुटा है।
إذا أشعلت Israel الحرب في لبنان فهذا يرتبط بمستوى هذه الحرب.
ولا أحد يعلم تداعيات إشعال الحرب لبنانيا وإقليميا بل حتى دوليا.
सुरंग टू बंकर प्लान, खौफ में Israel. तीन सौ दिन से ज्यादा की जंग में हमास, हिजबुल्लाह और ईरान को Israel ने भयानक चोट पहुंचाई है, लेकिन तीन सौ दिन की जंग में हमास, हिजबुल्लाह और ईरान को समझ में आ गया है कि Israel को उसी जमीन पर उसके वॉर प्लान के जरिए हराया जा सकता है। इन तीन तस्वीरों से पूरा प्लान समझ लीजिए। हमास के पास इतनी ज्यादा सुरंगें थीं जो तीन सौ किलोमीटर दूरी तय कर सकती हैं। Israel ने लगभग नब्बे फीसदी हमास सुरंगें तबाह कर दी हैं, लेकिन अभी भी हमास दस फीसदी सुरंगों के जरिए Israel पर घातक हमले कर रहा है। ठीक उसी तर्ज पर हिजबुल्लाह ने अपनी मिसाइल सुरंगों को Israel पर हमला करने के लिए खोल दिया है, जबकि ईरान ने अपने बंकर में रखी हजारों मिसाइलों को एक साथ Israel पर हमला करने के लिए तैयार कर दिया है। अब आप अनुमान लगाइए कि अगर हमास, हिजबुल्लाह और ईरान मिलकर सुरंगों और बंकरों से एक साथ मिसाइल और रॉकेट से इजरायली सैन्य ठिकानों और शहरों पर हमले कर दें तो Israel इतने भीषण हमले को कैसे रोक पाएगा? बेशक इजरायली सेना के टॉप कमांडर दावा करें कि वो हमास, हिजबुल्लाह और ईरान के हमलों से निपट लेंगे, लेकिन जिस तरह की तैयारी हिजबुल्लाह ने की है वो हैरान करने वाली है। हिजबुल्लाह ने यह वीडियो ऐसे समय में जारी किया है जब उसने अपने टॉप कमांडर की मौत का बदला लेने के लिए Israel के खिलाफ जवाबी कार्रवाई करने का ऐलान किया है। ईरान समर्थित लेबनान के चरमपंथी समूह हिजबुल्लाह ने शुक्रवार यानी सोलह अगस्त को यह वीडियो जारी किया है। हिजबुल्लाह की तरफ से जारी किए गए वीडियो क्लिप में विशाल सुरंगें दिखाई गई हैं। ये इतनी बड़ी हैं कि इनके अंदर ट्रक आसानी से गुजर सकते हैं। सुरंगें कंप्यूटर और बिजली से लैस हैं। इनमें मिसाइल से लदे ट्रकों को एक के बाद एक चलते हुए देखा जा सकता है। हिजबुल्लाह ने जो वीडियो जारी किया है उसकी शुरुआत एक बड़ी सुरंग से होती है जिसमें बाइक सवार हिजबुल्लाह लड़ाके आते हैं। इसके बाद वीडियो आगे बढ़ता है जिसमें बाइक सवार आगे चलते हैं और उनके पीछे मिसाइल लॉन्चर से लैस ट्रक बढ़ते हैं। पूरी सुरंग में लाइटें लगी हुई हैं, एक के बाद एक ट्रक गुजरते हैं। इस दौरान मुख्य सुरंग से जुड़ी कई दूसरी सुरंगें दिखाई देती हैं। ट्रक एक जगह रुकता है, वो जमीन के ऊपर खुलती है। यहां लॉन्चर तैयार होकर जमीन के बाहर की ओर निकलते हैं। हिजबुल्लाह के इस सुरंग वीडियो को देखिए जिसमें सैकड़ों घातक मिसाइलें, रॉकेट और लड़ाके मौजूद हैं। वीडियो में सुरंगों का नेटवर्क और जमीन के अंदर चार जगह दिखाई गई हैं जहां से Israel के खिलाफ मिसाइलें दागी जाएंगी। हिजबुल्लाह का दावा है कि इन सुरंगों से मिसाइल हमला करके वो दुश्मन के हर इलाके तक पहुंच सकता है। वीडियो में दिखाया गया है कि ट्रक पर
बुलेटिन।